आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं जो budget 2023 आज ही अनाउंस हुआ है, तो उसमें जो टैक्स रेट्स हैं, taxslab हैं, उसमें क्या चेंजेस हुए हैं और कैसे कोई इंडिविजुअल, कोई व्यक्ति अपनी सात लाख रुपए या साढ़े सात लाख रुपए तक की इनकम पर जीरो टैक्स पे कर सकता है। ऐसा कैसे पॉसिबल है, ये कैसे हुआ? तो आइए हम एग्जाम्पल से समझेंगे और इस वीडियो के देखने के बाद में सब कुछ क्लियर हो जाएगा। आप खुद बड़े आराम से कैलकुलेट कर पाएंगे कि आपका टैक्स सात लाख या साढ़े सात लाख रुपए तक कैसे बच सकता है, भले आपको कॉमर्स का ज़्यादा नॉलेज ना हो। तो देखिए, सबसे पहले हमें ये समझना पड़ेगा कि पहले असेसमेंट ईयर बाईस तेईस यानी पिछला दो, दो हज़ार बाईस का बजट आया था वो Slab Rate, और अभी जो दो हज़ार तेईस का बजट आया है वो Slab Rate, इन दोनों Slab Rate के अंदर क्या डिफरेंस आया है। तो यहाँ पर देखिए, एक दो हज़ार बाईस में जो बजट आया था, एक अभी दो हज़ार तेईस में जो बजट आया है, इनकी Slab Rate में परिवर्तन है। पहले इसे समझना पड़ेगा, फिर मैं बता दूंगा आपको बहुत आसानी से कि कैसे आप सात या साढ़े सात लाख रुपए तक की इनकम पर जीरो टैक्स पे कर पाएंगे। तो पहले क्या था कि अगर कोई भी पर्सन जिसकी उम्र साठ साल से कम हो, है ना, सिक्सटी ईयर से क्या हो बिलो, मैं अभी एग्जांपल में ये ले रहा हूं, ऐसा इंडियन, ऐसा इंडिविजुअल, ऐसा व्यक्ति जिसकी साठ साल से उम्र कम है, ठीक है, उनके लिए ये मैं बता रहा हूं, ठीक है। तो उनके लिए क्या है, वैसे है सबके लिए, लेकिन मैंने Slab Rate वो ली है। तो उसमें क्या था कि अप टू पहले दो हज़ार बाईस के अंदर अप टू टू फिफ्टी अगर किसी की इनकम ढाई लाख रुपए तक हो तो उसको टैक्स नहीं देना पड़ता था, जीरो। लेकिन अगर किसी की इनकम पाँच से ढाई हो, यानी कि दो लाख पचास, सॉरी, टू फिफ्टी से दो लाख पचास हजार से पांच लाख तक हो, यानी कि नेक्स्ट टू फिफ्टी, तो उसको टैक्स कितना देना पड़ता था, पांच परसेंट। और अगर किसी की इनकम पांच से दस हो, है ना, फाइव टू टेन हो, तो उसको फिर इस इनकम पे टैक्स देना पड़ता था ट्वेंटी परसेंट। डायरेक्ट कितना देना पड़ता था, ट्वेंटी परसेंट। और अगर किसी पर्सन की इनकम अबाव टेन लाख से भी ज्यादा हो तो, तो उसको कितना टैक्स देना पड़ता था, थर्टी परसेंट। यानी कि ढाई लाख अगर किसी की इनकम है दो लाख पचास हजार, तो पहले टैक्स नहीं देना पड़ता था। दो से पचास यानी कि अगले टू फिफ्टी पर पांच परसेंट, पांच से दस अगले पांच पर बीस परसेंट, और दस लाख से जितनी भी ज्यादा अगर उसकी इनकम है तो तीस परसेंट। ये स्लैब अप्लाई होता था इंडिविजुअल जिसकी उम्र साठ, साठ साल से कम है उसकी इनकम पर। अभी इन्होंने क्या कर दिया है, पहले तो इस स्लैब को ही चेंज कर दिया, अब क्या कर दिया है, अप टू रुपीज थ्री लाख यानी कि तीन लाख रुपए तक तो इन्होंने कर दिया नील, कोई टैक्स नहीं देना। पहले ढाई था तो यहाँ तीन लाख रुपए तक नील किया। अब कंफ्यूजन ये आता है कि यहाँ ढाई लाख रुपए तक टैक्स लगता नहीं था, अभी तीन लाख तक नहीं लगेगा, ये सात लाख वाली बात क्या है, सेवन लाख तक टैक्स कैसे नहीं लगेगा, आइए समझते हैं, ठीक है। तो तीन लाख तक तो इन्होंने जीरो कर दिया और नेक्स्ट थ्री टू सिक्स यानी कि अगले तीन लाख पर इन्होंने कर दिया फाइव परसेंट टैक्स की रेट को, और नेक्स्ट सिक्स टू नाइन यानी कि नेक्स्ट थ्री लाख पर इन्होंने कर दिया टेन परसेंट, और next six to nine, next nine to twelve यानी कि नेक्स्ट थ्री लाख पर इन्होंने कर दिया फिफ्टीन परसेंट। और अगर किसी पर्सन की इनकम फिफ्टीन लाख से ज्यादा है, है ना, फिफ्टीन, ट्वेल्व टू फिफ्टीन, बारह से पंद्रह, नेक्स्ट थ्री लाख पर इन्होंने कर दिया इस टैक्स रेट को ट्वेंटी परसेंट। और अगर किसी पर्सन की इनकम अबाव फिफ्टीन लाख है तो फिर कर दिया थर्टी परसेंट। तो इस तरीके से चेंजेस हुए हैं स्लैब के अंदर, आपको साफ-साफ देखे जा रहे हैं, ठीक है। पहले दस से ऊपर होते तीस परसेंट लगता था, अब है ना देखो अलग अलग है, पंद्रह भी लगेगा, बीस भी लगेगा, हाँ पंद्रह से ज़्यादा है तो तीस परसेंट टैक्स लगेगा। हाँ, अब आइए हम समझते हैं कि वो क्या है जो स-, जिसकी बात कर रहे हैं हर कोई कि सात लाख रुपए तक भैया अब टैक्स नहीं देना है, तो वो कैसे, वो मैं आपको बताता हूं। देखो कैसे, इसको मैं थोड़ा सा छोटा करता हूं फिर मैं आपको बताता हूं। देखिए एक रिबेट है, एक सेक्शन है 87A, उस सेक्शन का नाम क्या है, 87A, section number income tax के अंदर एक सेक्शन है 87A, इसके अंदर पहले भी दी जाती थी, अभी भी दी जाएगी रिबेट। रिबेट मतलब छूट। ये सेक्शन क्या है, ये रिबेट ये बोल रहा है कि अगर कोई भी पर्सन, पहले 2022 में क्या था, पहले इस बजट से पिछले वाले बजट के अंदर, कि अगर कोई भी इंडिविजुअल है, इंडिया का रहने वाला है, कोई व्यक्ति है और उसकी टोटल इनकम, उसकी total income up to rupees five lakh हो तो उसको टैक्स के अंदर रिबेट दी जाएगी कितनी, बारह हजार पांच सौ रुपए की। अभी क्या किया है, इसी रिबेट को, इसी सेक्शन के अंदर जो ये रिबेट है, इस रिबेट को, इसी रिबेट को 2023 के अंदर अभी जो बजट आया है उसमें कोई भी इंडिविजुअल जो इंडिया का रहने वाला है और उसकी total income, total income up to rupees सेवन लाख है, कितनी है, सात लाख रुपए, तो उसको यहां पर टैक्स रिबेट मिल जाएगी कितनी, वो मैं बता देता हूं आपको, वो मिल जाएगी पच्चीस हजार रुपए। अब ये कैसे आई मैं बताता हूं, कैलकुलेट करके बताता हूं आपको, ठीक है, समझना, एग्जाम्पल से समझाते हैं, दोनों लेंगे, पहले बाईस तेईस का ले लेते हैं फिर ये लेते हैं, पहले पुराना वाला एग्जाम्पल लेते हैं। मान लेते हैं एक है मिस्टर एक्स, समझना, ठीक है, ये मिस्टर एक्स, इसकी टोटल इनकम है, टोटल इनकम इसकी मान लेते हैं पांच लाख रुपए तक है, ठीक है, मैं फाइव लाख लेके चलता हूं ताकि पता चल जाए कैसे टैक्स बचेगा। अब इस पे स्लैब कौन सा लगेगा, ये वाला स्लैब लगेगा। कौन सा स्लैब लगेगा, ये वाला, ये वाला स्लैब लगाएंगे। 250 तक नील, 250 से 5 तक कितना है, पांच परसेंट, और है ही हमारे इसकी इनकम तो पांच पर, पांच लाख तक ही है, तो यहां तक ही अप्लाई हो जाएगा, तो 250 तक तो इसका हो जाएगा नील। जब हम इसकी टैक्स स्लैब लगाएंगे तो इसकी इनकम कितनी है, पांच लाख, ये ध्यान रखना, तो 250 तक तो कोई टैक्स नहीं, नील, लेकिन 250 से 5 तक, यानी कि नेक्स्ट है ना, नेक्स्ट 250 तक कितना हो जाएगा, पांच परसेंट टैक्स लगेगा, वो कितना होता है, बारह हजार पांच सौ रुपए, ठीक है। तो ये कितनी हो गई टोटल इनकम, देखो पांच लाख हो गई ना, हाँ, दो पचास तक जीरो, और नेक्स्ट ढाई पर कितना है, पांच परसेंट, और पांच लाख ही है तो आगे हम बढ़ नहीं सकते, अगर आठ दस लाख होती तो आगे बढ़ते, ठीक है। तो अब यहां पर इसको कैलकुलेट करेंगे तो टोटल टैक्स कितना हो रहा है, टोटल टैक्स हो रहा है बारह हजार पांच सौ। अब इसमें से लैक्स हो जाएगा rebate, rebate under section 87A, और वो रिबेट कितना है, देखो पांच लाख तक इनकम है, हाँ भाई है, इंडियन इंडिविजुअल है, मान लेते हैं इन इंडिया का रहने वाला इंडिविजुअल है, तो उसको ज्यादा से ज्यादा छूट कितनी मिलेगी, बारह पांच सौ, और टैक्स बन भी कितना है, बारह पांच सौ, यानी कि जो Slab Rate है उस हिसाब से ट्वेल्व थाउजेंड फाइव हंड्रेड का टैक्स बनता है अगर किसी की इनकम हो पांच लाख रुपए, ठीक है, और उतनी ही छूट मिल जाएगी कहां, रिबेट अंडर सेक्शन 87A बारह हजार पांच सौ, तो उसका टैक्स क्या हो गया, जीरो। ओके, अब आते हैं हम यहां पर सेवन लाख वाले में क्या है, मान लेते हैं यही मिस्टर एक्स है और 2023 के अंदर इस मिस्टर एक्स की इनकम जो है वो बढ़ करके टोटल इनकम मान लेते हैं इसकी हो गई, टोटल इनकम हो गई इसकी सेवन लाख, ठीक है, मैं सेवन फिफ्टी वाला भी बताऊंगा अभी, ठीक है, सेवन लाख हो गई। अब यहां पर हम टैक्स स्लैब लगाते हैं। अब इस पे टैक्स स्लैब कौन सा लगेगा, बाय डिफॉल्ट है, ये लगा सकते हैं, अगर चाहे तो पुराना भी कंटिन्यू कर सकता है, लेकिन ये बाय डिफॉल्ट ये, बाय डिफॉल्ट ये है, अगर आप चाहो तो इसको यूज भी कर सकते हो, आपकी इच्छा हो तो, ठीक है। हम मान लेते हैं नया वाला ले लेते हैं, इसमें क्या है, इसकी इनकम कितनी है, सात लाख रुपए, और इसमें अप टू थ्री लाख तक क्या है, नील, तो मैं देखो यहां करता हूं अप टू थ्री लाख तक नील, ठीक है, अप टू थ्री लाख नील, up to three lakh nil. Next three से सिक्स कितना है? पांच परसेंट, तो यानी कि नेक्स्ट थ्री टू सिक्स यानी कि नेक्स्ट थ्री लाख पर कितना है? फाइव परसेंट, तो कितना हो गया? ये हो गया आपका पंद्रह हजार। ओके ठीक, और ये कितने हो गए? तीन और तीन छह, लेकिन इसकी इनकम कितनी है? सात है, तो एक लाख और बच गया। हाँ, तो छह से जो अगला नौ होता है सिक्स टू नाइन, ये देखो थ्री लाख तक जीरो और नेक्स्ट थ्री टू सिक्स यानी कि नेक्स्ट थ्री लाख पर पांच परसेंट लगा दिया। अब नेक्स्ट सिक्स से नाइन यानी नेक्स्ट थ्री लाख पर कितना है? टेन परसेंट, लेकिन हमारा तो नेक्स्ट छह से आगे एक ही और है, सात ही है, तो वन लाख और आ गया, उस पर कितना लगेगा? टेन परसेंट, तो यहां पर आ गया टेन परसेंट, कितना हो गया? दस हजार। अब टोटल इसकी टैक्स लाइबिलिटी देखो, टोटल टैक्स कितना हो गया? ये हो गया पच्चीस, और यहां पर क्या मिल रहा है? Less rebate under section 87A, और रिबेट कितनी है? सात लाख तक, सेवन लाख तक कोई भी टैक्स नहीं देना है। और टोटल टैक्स रिबेट कितनी बताई मैंने? पच्चीस हजार। वो ऐसे ही कैलकुलेट हुई है कि सात लाख तक इनको पता है कि पच्चीस हजार ही टैक्स बनेगा, वो माफ कर दो। मतलब टैक्स कैलकुलेट तो हो रहा है, लेकिन मतलब स्लैब के हिसाब से तो पच्चीस हजार का टैक्स हो रहा है, लेकिन एक अलग से डिडक्शन दे दी और इस डिडक्शन के हिसाब से पच्चीस हजार तक तो टैक्स लगेगा ही नहीं, तो ये हो गया जीरो। अब जो मैं बात कर रहा था साढ़े सात वाली, वो क्या है वो भी बता देता हूं। अगर कोई सैलरीड पर्सन है, कोई पर्सन है और उसकी सैलरी कितनी है सेवन फिफ्टी, तो उस, वो जीरो टैक्स पे करेगा। बाकी सब तो सात लाख तक क्या करेंगे? जीरो टैक्स पे, लेकिन सैलरी वाले को साढ़े सात तक जीरो टैक्स पे करना है। कैसे? मान लेते हैं किसी बंदे की टोटल सैलरी है साढ़े सात लाख रुपए, इसमें सबसे पहले, पहले भी मिलती थी अभी भी मिलेगी स्टैंडर्ड डिडक्शन जो सैलरी में मिलती है वो कितनी मिलती है? पचास हजार। तो पचास हजार पहले लेस हो जाएंगे। अब कितने बच गए? सात लाख। अब सात लाख पे ऊपर टैक्स कैलकुलेट करेंगे तो कितना आएगा? पच्चीस हजार। अभी हमने कल कैलकुलेट करके देखा कितना आएगा? ट्वेंटी फाइव थाउजेंड टैक्स आएगा। सात लाख पे अभी कैलकुलेट कर देगा, और ट्वेंटी फाइव थाउजेंड की क्या है रिबेट, तो उसका टैक्स कितना हो गया? जीरो। लेकिन ऐसा सैलरीड पर्सन के साथ में होगा। तो ये थोड़े बहुत चेंज है जो मैंने आपको समझाने की कोशिश करी है कि ये सात लाख तक टैक्स नहीं देना है, और सैलरी, सैलरीड पर्सन है, किसी की सैलरी है तो साढ़े सात तक टैक्स जीरो देगा। वो कैसे? एक्चुअल में टैक्स तो लग रहा है, Slab Rate तो लग रही है, Slab Rate के हिसाब से पच्चीस हजार का टैक्स बन रहा है, बट जो रिबेट है अंडर सेक्शन 87A के अंदर, उसके अंतर्गत जो भी सात लाख तक टैक्स बन रहा है उसको माफ कर दिया गया है, उसकी छूट दे दी गई है। आई होप आपको अच्छे से समझ में आया होगा, इधर उधर बहुत कुछ सुना होगा <laughs> सात लाख तक जीरो, लेकिन अगर थोड़ा बहुत भी कंफ्यूजन है और यहाँ से सॉल्व हो गया है तो बढ़िया, वेरी गुड। नया चैनल है, आप सब्सक्राइब कर लीजिए। अगर नया चैनल नहीं, अगर आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, इसी तरीके की वीडियो यहाँ पर आते रहते हैं। हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए गुड बाय, थैंक यू.